कुछ समय पहले की बात है एक गव में एक राजा हुआ करता था जिसकी एक ही बेटी थी और वो बहुत खुपसूरत थी उसकी खुपसूरती को देख लोग उसका दिगवाने हो जाते थे लेकिन उस राजकुमारी में अपनी खुपसूरती की वज़े से बहुत ही ज़्यादा करती थी क्योंकि राजकुमारी ये बात कभी नहीं चाहती थी कि कोई और उससे ज़्यादा खुपसूरत दिखे एक दिन जो वो महल में कहल रही थी तब ही उसे एक दास ही नजर आती है जिसे देखकर राजकुमारी गुस्ते से कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझ उसे ज़्यादा कोई सुंदर हो मैं ऐसा बरदाश नहीं कर रहती सिपाहियो इस लड़की को महल के जेल में डाल दो मुझे इस लड़की की शकल दोबारा नहीं देखनी है समझे तुम लेकिन राजकुमारी सी मेरी गलती क्या है आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही है तुम उ चार और ये बाते होने लगती है कि राजकुमारी को अपनी खुपसूरती पर बहुत ही घमंड है योहें कुछ दिन और बीच जाते हैं एक दिन राजकुमारी अपने गुलाबों के बगान में कहल रही थी जहां उसे बहुती संदर गुलाब नजर आता है जिने देखकर र मेरी संदरता और विबढ़ जाएगी एक गुलाब अपने बालों में लगा ही लेती हूं राजकुमारी जैसे उस गुलाब को तोड़ने जाती है तभी उस गुलाब से आवा जाती है गुलाज कुमारी मुझे मत तोड़ो मेरे छोटे छोटे चोटे बच्चे हैं उन्हें म प्लीज, मुझे मत तड़ो, मेरा परिवार मेरे विनक अधूरा हो जाएगा क्या ये सच है? एक गुलाब भला कैसे बोल सकता है? खेर, जो वी हो, मुझे तो ये गुलाब अपने बालों में लगाना है, और सुन्दर दिखना है ये कहकर राजकुमारी उस गुलाब को तोड़ लेती है, जैसे ही इस गुलाब को राजकुमारी अपने बालों में लगाती है, वैसे ही वो खूफ सूरत से बसूरत हो जाती है और ये देखकर राजकुमारी कहती है हे फगवान ये सब क्या हुआ मुझे मैं अचानक इतनी काली कैसे हो गई इतना कहकर राजकुमारी भागते हुए नदी के पास जाती है और अपने चेहरे को पानी में देखते हुए कहती है अरे मेरे चेहरा, मेरे चेहरे पे इतनी दाने कैसे निकल गए और में इतनी गुडी कैसे दिखने लगी राजकुमार इतना कहती है तबी उसके बालों में लगा जादूई गुलाब कहता है तुम्हारे साथ जो हुआ है वो बेकोड ठीक हुआ है तुम्हें अपनी इस खूपसूरती पर बहुत घमन था ना और तुमने मुझे से मेरा परिवार चीना और वैसे ये तुमारी भी खूपसूरती चीन गई है अब तुम जिंदगी बर ऐसे ही बत सूरत रहोगी नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता मुझे माफ कर दो जा दो गुलाब और मुझे मेरी खूपसूरती लोटा दो मैं इस बत सूरत चेहरे के साथ जीन नहीं पाओंगी मुझे माफ कर दो जा दो गुलाब मुझे माफ करना ऐसा नहीं होगा अगर तुम अपनी खूपसूरती चाहती हो तो तुम्हें अच्छे काम करने होगी दूसरों की मदद करनी होगी जब तुम ठीक हो पाओगी जब तक तुम ऐसा नहीं करोगी तब तक तुम ठीक नहीं हो पाओगी ठीक है मैं अपनी खूफसूरती को पाने के लिए सब कुछ करूंगी इतना कहकर राजकुमारी अपने महल में वापिस आ जाती है अब पूरे गाउ में राजकुमारी की बसूरत होने की बात फैल गई थी और सबी राजकुमारी पर बहुत ज़्यादा हसने लगते हैं लेकिन राजकुमारी उन्हें कुछ कह भी नहीं बात थी अब उसे सरर माने लगी थी बाहर जाने में भी राजकुमारी अपनी गलते को सुधारने के लिए उस लड़की के पास में जाती है जिसे उसने खुपसूरत होने की वज़े से जेल में वेजा था और उससे राजकुमारी कहती है मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ जो भी किया, वो गलत किया मुझे अपनी गल्दी पर पस्तावा है राजकुमारी जी, आप मुझे माफिय मत मांगी आप तो इस गाओं की राजकुमारी है और मैं एक मामुली काम करने वाली लड़की और आप मुझे शर्मिंदा मत कीजिए तुम इतनी खुपसूरत और कितनी अच्छी हो तुम्हे अपनी खुपसूरती पर जरा भी घमण नहीं है अगर मैं तुम्हारी तरह होती तो आज मैं इतनी बस सूरत नहीं होती राजकुमारी जी आप चिंता मत करो सब ठीक होगा मैं भगवान से प्रापना करूँगी कि आपको आपकी सुन्दर तब आपिस मिल जाए अब राजकुमारी वहां से चली जाती है उस दिन के बाद से राजकुमारी गरीब लोगों की मदद करने लगती है वो गरीबों को कपड़े और खाने का रासन दिया करती थी अब जो लोग पहलें राजकुमारी से नफरत किया करते थे वो भी अब राजकुमारी तारीफ करने लगे लेकिन ये सब करते हुए राजकुमारी को बहुत ज़्यादा दिन हो चुके थे और राजकुमारी अब तक ठीक नहीं होई थी और एक दिन फिर से राजकुमारी जादुई गुलाब के पार जाती है और उसे रोते हुए कहती है जादोई गुलाब, इतना समय हो गया है, तुम्हारे कहने पर मैंने सब की मदद की लेकिन अभी तक मुझे मेरी सुन्दरता वापिस नहीं मिली, मैं क्या करूँ? माना के तुम सब की मदद कर रही हो, लेकिन यह तुम अपने स्वार्थ की लिए कर रही हो जब तक तुम अपने सचे मन से दूशरों की मदद ना करो, तब तब तुम पहले जैसी नहीं होता होगी उस जादोई गुलाब की बाते सुनकर, राजकुमारी वहां से चली जाती है, रास्ते में जाते वक्त, राजकुमारी को भूख लग जाती है और राजकुमारी के परस खाने के लिए बस एक सेप था, और जैसे ही राजकुमारी उस सेप को खाने ही वाली थी, तब ही उसे एक बोड़े आदमी की आवाज आती है ए भगवान, वो जोड की भूख लग दी है, कुछ खाने को मिल जाता तो भूख मेटी आती राजकुमारी जी, आप मुझे माफ कर दीजिए, मैं आपके रास्ते में आ गया, मुझे सज्जा मत दीजिएगा, मैं अभी यहाँ से चला जाता हूँ नहीं नहीं, आप बैठिये, पर मुझे को बताईए कि क्या हुआ है राजकुमारी जी, मैंने पिछले कई दिनों से कुछ नहीं खाया है, इसलिए मुझे चक्कर आ गए और मैं यहाँ पर बैठिया हूँ क्या अपने कुछ भी नहीं खाया हूँ ये लेनी जी, ये सेब आप खा लीजी इतना कहकर, राजकुमारी अपना सेब उस बुड़े आदमें को दे देती है और वो बुड़ा आदमी अपनी भूक मिटाता है इतना ही नहीं, वो उस आदमी को अपने साथ महल में भी लेके जाती है और उसे बहुत कुछ खाने को देती है और खाना खाने के बाद वो बूरा आदमे खाना खाने के बाद राजकुमारी को धेर सारे दुआये देता है अब राजकुमारी दुबार से एक बार खुद को आइने में देखकर कहती है अब तो मैंने उमीद छोड़ दी है कि मैं पहले जासी हो पाऊंगी अब तो मुझे इस काले चेहरे के साथ जिंदगी ही बितानी पड़ेगी इतना कहकर राजकुमारी सो जाती है अगली सुभा जब राजकुमारी उठती है तो वो खुद के हातों को देखकर एकदम हैरान हुजाती है क्योंकि वो पहले यासी खुबसूरत हो चुकी थी राजकुमारी दोड़ के आईने के पास जाती है और वो देखती है कि वो वापस से खुबसूरत हो गई थी राजकुमारी को समझ ही में ने आता कि ये सब कैसे ठीक हो गया जिसके बाद वो जल्ली से उस गुलाब के बगान में जाती है और उस गुलाब से बात करने की कोस्टिस करती है लेकिन गुलाब कोई जवाब ही नहीं देता तब ही राजकुमारी को याद आता है कि वो सायच सपना देख रही थी